हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी की मेरे channel the real study club में। दोस्तों इस वीडियो में बात करेंगे फ़र्स्ट सेमेस्टर, थर्ड सेमेस्टर और फिफ्थ सेमेस्टर के Registration है वो कब से करवाए जाएंगे। उससे पहले आप सभी लोग दोस्तों चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। जो भी नए बच्चे हैं SOL में स्टडी कर रहे हैं तो आप लोग चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। जब तक आप SOL में रहोगे तब तक आपकी इसी तरह से हेल्प होगी और हर एक अपडेट आपको टाइम पर मिलती रहा करेगी। और अगर किसी बच्चे को Instagram पर फॉलो करना है, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप सभी को मिल जाएगा, Instagram पर फॉलो कर लेना। जो भी आपको दिक्कत या डाउट है आप लोग मेरे को मैसेज करके पूछ सकते हो, ठीक है। तो अब बात कर लेते हैं आपका फर्स्ट सेमेस्टर, थर्ड सेमेस्टर और फिफ्थ सेमेस्टर का Registration कब से करवाया जाएगा। जो फर्स्ट सेमेस्टर वाले बच्चे हैं यानी जो न्यू एडमिशन स्टार्ट होंगे, तो अब भी दिल्ली यूनिवर्सिटी के रेगुलर वाले बच्चों के एडमिशन शुरू नहीं हुए हैं। तो जब भी दोस्तों दिल्ली यूनिवर्सिटी के रेगुलर वाले बच्चों के एडमिशन शुरू हो जाएंगे उसके वन वीक बाद SOL वाले बच्चों के भी एडमिशन शुरू हो जाएंगे फर्स्ट सेमेस्टर में। तो जैसे ही शुरू होंगे मैं वीडियो के द्वारा इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करवा दूंगा फर्स्ट सेमेस्टर वाले बच्चों को। जो भी नए बच्चे हैं जब भी एडमिशन स्टार्ट होता है मैं वीडियो के द्वारा इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करवा दूंगा, किस तरह से फॉर्म फिल करना है, क्या-क्या डॉक्यूमेंट लगेंगे, सारी इन्फॉर्मेशन आप सभी को प्रोवाइड करवा दूंगा। तो आप लोग चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। जितने भी नए बच्चे SOL में एडमिशन लेना चाहते हैं हर एक अपडेट आपको मिलती रहा करेगी टाइम पे। अब बात कर लेते हैं थर्ड सेमेस्टर वाले बच्चों की। जो भी सेकेंड सेमेस्टर के अभी आपने एग्ज़ाम दिए हैं, यही अगस्त में आपके एग्ज़ाम ख़त्म हुए हैं। अब आपके एग्ज़ाम ख़त्म होने के बाद में आप लोग थर्ड सेमेस्टर में आ गए हो। जो सेकेंड सेमेस्टर के एग्ज़ाम दे के आए हैं बच्चे, अब वो थर्ड सेमेस्टर में आ गए हैं। अब उन्हें थर्ड सेमेस्टर में Registration करना होगा। थर्ड सेमेस्टर और फोर्थ सेमेस्टर के उसमें सब्जेक्ट आपको सेलेक्ट करने होंगे। तो वो आपका Registration फॉर्म कब आएगा? तो दोस्तों देखिए, अभी आपने एग्ज़ाम दिए हैं अगस्त में और जो आपके थर्ड सेमेस्टर के एग्ज़ाम है वो दिसंबर की तरफ कंडक्ट करवाए जाएंगे। डेट आ चुकी है, दिसंबर में आप सभी के एग्ज़ाम कंडक्ट होंगे। और इसी को देखते हुए जो आपके Registration है वो अक्टूबर में शुरू हो सकते हैं। सितंबर आपका लग चुका है, आज से आप सभी का सितंबर लग चुका है। सितंबर में तो दोस्तों मुश्किल ही मुझे लग रहा है कि आपको Registration देखने को मिलेगा थर्ड सेमेस्टर का। और अगर मिल भी जाता है मैं वीडियो के द्वारा इन्फॉर्मेशन आप सभी को प्रोवाइड करवा दूंगा। आप लोग चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। और इसी तरह से दोस्तों फिफ्थ सेमेस्टर वाले बच्चों के साथ में थर्ड सेमेस्टर और फिफ्थ सेमेस्टर, इन दोनों सेमेस्टर का Registration एक साथ में शुरू किया जाएगा और वो अक्टूबर के फर्स्ट वीक में लग रहा है। उम्मीद है कि अक्टूबर के फर्स्ट वीक में आप सभी का जो Registration है वो शुरू कर दिया जाएगा। आप सभी को दोस्तों उसमें सब्जेक्ट सेलेक्ट करने होंगे। थर्ड सेमेस्टर वाले बच्चों को थर्ड और फोर्थ सेमेस्टर दोनों सेमेस्टर के सब्जेक्ट सेलेक्ट करोगे और फीस पे करोगे पैंतीस सौ रुपये पूरे साल की। और इसी तरह से फिफ्थ सेमेस्टर वाले बच्चों के साथ में है, आपको पैंतीस सौ रुपये फ़ीस पे करनी होगी और फिफ्थ सेमेस्टर के सब्जेक्ट सेलेक्ट करने होंगे। पिछली बार देखने को मिला था कि जो बच्चा फिफ्थ सेमेस्टर में था उन तो उनसे सिक्स्थ सेमेस्टर के सब्जेक्ट सेलेक्ट नहीं करवाए थे। जब एग्ज़ाम कंडक्ट हुए एक महीना पहले तब जाके उनसे सिक्स्थ सेमेस्टर के सब्जेक्ट सेलेक्ट करवाए थे। तो इसी तरह से इस बार भी देखने को मिल सकता है। जब आपका फिफ्थ सेमेस्टर का Registration शुरू होगा तो उसमें सिर्फ फिफ्थ सेमेस्टर के सब्जेक्ट शो होंगे और जो सिक्स्थ सेमेस्टर के सब्जेक्ट हैं वो एक या दो महीने बाद आपको देखने को मिलेंगे जब एग्ज़ाम कंडक्ट करवाए जाएंगे। आपके मई में एग्ज़ाम कंडक्ट होंगे सिक्स्थ सेमेस्टर के, तो फरवरी या मार्च की तरफ आपको सिक्स्थ सेमेस्टर के सब्जेक्ट सेलेक्ट करने का ऑप्शन दिया जा सकता है। और जो भी अपडेट होगी आपको वैसे ही पता है मिलती रहा करेगी टाइम पे, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को शेयर कर देना। और अक्टूबर के फर्स्ट वीक में आपका जो Registration है वो शुरू कर दिया जाएगा। जैसे ही शुरू होगा वीडियो के द्वारा इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करवा दूंगा।